Hello and welcome back students, study roof में आपका स्वागत है और हम लोग energy sector को discuss कर रहे हैं इससे पहले nuclear energy के बारे में मैं आपको बता चुका हूँ इसके बाद अब पिछले वीडियो में मैंने आपको wind energy के बारे में बताया आज हम लोग thermal energy यानि तापिय उर्जा पर बात करेंगे देखें तापिय उर्जा का बहुत महत्पूर्ण इस्थान है और अगर भारत ही कुल उर्जा उर्जा पादन में देखा जाए तो कुल उर्जा में देखें लगबग 65 फीजदी यानि 64 दस लोग कुछ फीजदी तापिय उर्जा का इस्थान है तो आप यह उर्जा देखिए किस्किन चीजों से पाई जाती है तो देखिए सबसे पहला तो है टेल फिर गैस और फिर है कोईला तो आज हम लोग कोईले पर डिसकस करेंगे देखिए सबसे जादा इससे लगबग 56 फीज दी फिर उसके बाद इससे 17 फीज दी और लगबग 3 फीज दी इससे उत्पादित किया जाता है नहीं पृत्रमस्थान पर कोईला दूसरे पर गैस और तीसरे पर तेल है तो आज हम लोग महतपूर कोईले पर बात करेंगे देखेंगे कोईले की कौन-कौन से परकार होते है उसके बाद हम लोग देखेंगे कि कोईले की खाने कहा कहा पर इस्थित है आपको जो महतपूर रखना है वो कोईले कोईले की परकार यानि कोईले की किस्म आपको और ये भी पता रखना है कि बारत बहुतायत में कौन सा कोईला पाया जाता है और बारत में कोईले की खाने कहा कहाँ पर मोजूद है ये सारी चीजें आपको यहां पर ध्शान रखनी है तो चलिए स्टार्ट करते हैं देखी अगर कोईले की बात हम लोग करें तो कोईला एक कार्वोनिक कार्वानिक का मतलब है कि कार्वन इसमें बहुतायत में पाया जाता है ठीक है अगर इसके निर्मार की बात करें तो देखे इसका निर्मार कैसे हुआ है कई लाखों सालों पहले पिर्थिवी के जो ये पेड़ पोधे थे और फॉजिल्स थे ये नीचे धर्ती पर पढ़ते चले गए और कई लाखों सालों तक इन्हें उच्छ दबाव और गर्मी में रखा गया तो ये धीरे-धीरे कोईले में परिवर्थित हो गया है ठीक है तो कोईले के बनने की परिक्रिया लाखों सालों की है इसलिए ऐसा कहा जाता है कि कोईले जो हैं वो सीमी थे हमारे और इनके बनने की रफ़तार से कहीं जादा हमारे इस्तेमाल करने की रफ़तार है लेकिन फिर भी कोईला एक देश के निर्मार में बहुत योगदान रखता है भारत के निर्मार में कोईले का अपना एक अलग महत्व है बलैक इतनामी है इसकी ठीक है तो अगर कोईले के प पहला है एंथ्रासाइट हिंदी में लिख देता हूं यह सर्वोच क्वैल्टी का होता है सर्वोच गुणवत्ता होती है और इसमें जो कार्बन की मात्रा है वो 80 से 90 फीजदी की होती है इसमें जो राक है राक न्यून्तम होती है और यह देखे भारत में इस प्रकार का कोईला सिर्फ जम्मौ एन कास्मीर में पाया जाता है और कहीं भी नहीं पाया जाता तो भारत इस प्रकार के कोईले में इस किस्म के कोईले में deficient है ठीक है तो इस प्रकार का कोईला सिर्फ और सिर्फ जम्मौ कास्मीर में पाया जाता है और यह most important है क्योंकि हम लोग यह सोचते है कि जम्मौ कास्मीर में तो कोई खान भी नहीं है वहाँ पर कैसे कोईला पाया जा सकता है ठीक है तो चलिए अगले प्रकार का कोईला देखते हैं दूसरा है बिटुमिनस और देखिए या मध्यम या दुतिये गुडवत्ता का है और इसमें देखिए 60 से 80 फीजदी कार्बन पाया जाता है और देखिए भारत में 98 फीजदी कोईला विटुमिनस प्रकार का है यानि अब से हम जो भी आपको खान बताएंगे वो बिटुमिनस कोईले की ही खान होगी चलिए आगे देखते हैं जो हमारा अगला किस्म का कोईला है वह है लिगनाइट और देखिए लिगनाइट में कार्बन कंपोनेंट बहुत कम होता है इसमें जो कार्बन की मात्रा होती है वो 40 से 60 फीज़दी के करीब होती है और राक जादा होती है सलफर कंटेंट भी जादा होता है तो इसलिए इसको जलाने से प्रदूशन भी अधिक फैलता है प्रदूशन भी अधिक फैलता है और इनके ही जलने से कोक का उत्पादन भी होता है ठीक है तो चलिए इसमें देख लेते हैं इस प्रकार का कोईला सत्तर फीजदी तमिल लाडू में पाया जाता है तमिल लाडू में कहा नेवेली में पाया जाता है नेवेली एक खान है वहाँ पर पाया जाता है तो नेवेली खान कहां पर है गुजरात तमिल लाडू में है ठीक है इस बात का ध्यान रखिएगा उसके बाद चौथे प्रकार का जो कोईला है वो है पीट और इसमें कार्बन 40% से कम होता है इसलिए इसको उत्खनित करना हमारे लिए आर्थिक रूप से सही नहीं होता है इसलिए हम इसको उत्खनित भी नहीं करते हैं अब बात करते हैं कोईले की खानों के बारे में तो देखिए अगर हम कोईले की खान के बारे में बात करें तो भारत में विभिन जगा पर कोईले की खाने है आईए इसको हम लोग नक्से के माध्यम से देखते हैं कि भारत में कौन सी कोईले की खान कहां पर है हम लोग साथ साथ देखते भी जाएंगे देखिए भारत का कुछ ये नक्सा है ये है भारत का नक्सा अब आईए देखते हैं यहाँ पर कहा कहाँ पर कोईले की खाने है देखिए अगर हम बात करें ज्यारखंड की ये हमारा ज्यारखंड का छेतर है तो देखिए यहाँ पर कौन कौन सी खाने है यहां पर है जारिया जारिया कोईले की खान उसके बाद देखिए धनबाद है फिर है बोकारो उसके बाद है गिर्डी यह कोईले की खाने कहां पर है यह जारखंड में है उसके बाद हम लोग देखते है यह हमारा पस्चिम मंगाल है देखिए इस छेत्र में कौन कौन सी कोईले की खाने है यह भी देख लेते है रानी गंज है और बीर भूमी यह कहां पर है देखिए यह पस्चिम मंगाल में है जहां पर रानी गंज में सबसे ज़्यादा कोईला उत्पादित किया जाता है उसके बाद हम लोग देखते है च्छतिस गड़ में यह जो छेत्र है मारा यह च्छतिस गड़ का छेत्र है और इसमें देखते है कौन कौन सी कोईले की खाने है देखिए कोरबा और उसके बाद है चिना कुरी और उसके बाद हम लोग देखते है यह उड़ीशा के छेत्र में यह वाला जो छेत्र है इन में कौन कौन सी कोईले की खाने है इनको भी देख लेते हैं तो देखे जारसु गोड़ा जारसु गोड़ा है तालचेर है रामपुर यह कुछ चतिस गड़के औरिसा के कोईले की खाने है उसके बाद आगे देखते हैं यह वाला जो छेत्र है आपको पता होगा अगर आप मैप पर देखेंगे तो आपको दिख जाएगा यह वाला जो छेत्र है यह तेलंगाना का है और यहाँ पर देखिए सिंग्रैनी सिंग्रैनी कोल फिल्ल है और कनाट पल्ली है यह तेलंगाना में है देखिए एक सिंग्रैनी है और एक सिंग्राली है तो सिंग्राली हमारा मद्ध प्रदेश के पूर्व में है ठीक है तो इन सारी बातों का ध्यान रखना है उसके बाद अगर हम MP की बात करें तो देखिए मैंने आपको यह तो बता ही दिया था की जो निवेली है वो तमिल लाडू में है उसके बाद महरास्ट की बात करते है देखिए अगर महरास्ट की हम लोग बात करें तो महरास्ट में कौन कौन से है एक नापपूर है नापपूर के अलावा वारधा में है यह महरास्ट में है उसके बाद अगर हम बात करें मद्द प्रदेश की देखिए हमारा यह जो छेत्र है यह मद्द प्रदेश का छेत्र है और इसमें देख लेते हैं मैंने आपको पहले बताय था सिंगरॉली मद्द प्रदेश में है और उमरिया सत्पुड़ा यह सारी जो खाने हैं यह सारी खाने कोईले की खाने हैं और दूसरी बात जब मैंने आपको चट्टानों के बारे में बताया था तो उस समय मैंने आपको विस्ट्ट चट्टाने बताई थी गुंडवाना की चटाने, धारवाड की चटाने, तो देखिए, कोईले की प्राप्ति हमें किन चटानों से होती है, कोईला हमें धारवाड करम की चटानों से प्राप्त होता है, धारवाड करम की चटानों से प्राप्त होता है, ठीक है, तो आज हम लोगों ने जाना, कि कोईले में कोईले कैसे कहां से कैसे उत्पादित होता है कोईले का निर्मार कैसे हुआ उसके बाद हम लोगों ने कोईले में भारत की स्थिती जानी कोईले की अलग-अलग किसमे जानी उनमें कार्बन के प्रतिसरता जानी उसके बाद हम लोगों ने नक्से के माध्यम से कोईले की खानों के बारे में जाना ये सारी खाने बस ये पूछ ली जाती है कि कौन सी खान कहां पर है राजी का नाम बताईए तो इसलिए ये बहुत important है ये इतनी आपको पताओं तो आप आसदी से कोशन सही कर लेंगे तक तक के लिए अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को और शेर करें अपने दोस्तों के साथ ताकि ये बेनिफिट उन तक भी पहुंच सके and thank you for watching